नवस्कार दोस्तों मैं हूँ जिस आप देख रहे हैं गुरुजी फॉर एन इंडियन एक्जानल यूटुब चैनल जहां पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आपको पता होगा हमने कल साइकोलोजी का लाइव टेस्ट लिया था और हिंदी का हमने एक पहले ले लिया इसके बाद मैं ऐसे चालू रहेंगे हमारे लाइव टेस्ट और लाइव टेस्ट में बहुत अच्छे नंबर आये थे सबके तो आप देखिए मैं आपको आज में जो संदी बढ़ाने वाला हूं वह है आयादी संदी पूर रूप पर रूप और एक परकरती भाव यह चार और यह लिखा मेने O और यहाँ लिखा मेने IO यह दो मातरा ठीक है और यहां पर फलक्स का चीन आता है यह आपको पता है ठीक है यह चार आजगे अब बर बड़ में आगे क्या है अब संदी क्या बनेगी अब देखिए यहाँ पर जो यह ए है ना अगर यह ए और यहाँ पर कोई अन्य सोर मिल जाते हैं तब तो बन जाता है आई क्या आई बन जाएगा समझ रहा आई और यहाँ पर आई है और यहाँ पर अन्य सोर है तो बन जाएगा आई, बन गया, यहाँ पे O है, और यहाँ पे कोई अन्य सोर है, तो क्या बनेगा आउ, ध्यान रखना आउ बनेगा, और यहाँ पे O है, और यहाँ पे कोई अन्य सोर है, तो बनेगा आउ, यह था इसका rule, इसको आप दिमाग में रखना, यह एकदम अच्छी तरग से मैंने क्या उद्रने, नइनम, तो ने, यहां पर देखिए, ए है, यह वाला ए, उद्रियाँ पर अन्यसोर आगया, अब इसका क्या बनेगा, आप बताईए आप, मैंने अब थोड़ी देर बे बताया है, तो इसका क्या बनेगा बताई, आए, एकी है न, ए के, ए की मातरा आएगी, यहां पर या पर ढ़ी आएगा ना आई नहीं आएगा ना आई आपर चुब गया है नहीं हो देखें नहीं के अ आप खुद लिखके एक लिखके खुद हाथ से तो आपको समझ में आ जाएगा अब देखिए नायक केंसे बना अब नायक है अलग है तो इसके अलग नहीं इसी का है देखिए अब मैं बताता हूं नायक केंसे बना तो देखिए यहां पर कितनी मातर हैं मात्र हैं मैंने आपको बताए फार यहांपर कोई भी स्वर है ऩो अब बनेगा जब दो मात्र हो तो यह पे आयताइब और उसमें एक मात्र होति तो अब आया किसे आए आगे अब यहां पिएजिए ना आए आय की धहुनी आ रही न, नायक, नायक, ना, तो आय की धहुनी यहां पर आ रही ही, यह आप समझ सकते हो इसे यह सी त्रिक से, अब देखिए यह सहमी चीजे, साइका, यह भी आय, इसके अंदर आय की धहुनी आएगी, देख ले ना बले आप, और विश्णो प्लस ए, अब यह अलग आ गया, क्या आ गया, अब इसके अंदर धहुनी आएगी, एक आउ की, आउ की क्यूंगी आई पता है, क्यूंकि यहां पर एक मातर है, ओ यह चोटा, आउ नहीं है, अउ होथा, तो यहां पर आ हो आओ की कब आएगी देखना आओ की अब आएगी पाओ प्लस अकह तो यहां पर देखिए यहां बोलिए पाओ के तो आओ की धन्या रहे ना यहां पर यहां पर आएगी आओ यह थे इसके उधारण जो मैंने अभी सब एक एक जो रूल थे ना उनके एक एक सभी के उधारण मै तो यह होती है हमारी आयादी संदी चलिए आप देखते हैं पूरो रूप संदी अप इस संदी में देखिए आपको खाली इस चीज को ध्यान रखना है यह जो आउगर है यह एक चिन है जो देखिए इस संदी के अंदर बहुत मुख्य भूमी का निभाएगा क्या देखिए अब मैं आपको बताता हूँ, कि यहाँ पर देखना, आपको यहाँ पर A है, और यहाँ पर O है, और इनके पलस के आगे सिरफ और सिरफ A की चीज आएगी, वो है छोटा A हस्व, हस्व जो A है न, यह स्वर है न, यह ही आएगा, यह हमेशा आप ध्यान रखना, पूरो रूप आप देखिए, जो उदारन है न, वो देखो गए, तो आपको समझ में आजाएगा, यह सारी चीज़े आपको पढ़ने की जरूत नहीं है, क्योंकि मैं आपको समझा रहा हूँ, यह आप पढ़ोगे तो थोड़ा बुद कंफ्यूज भी हो जाओ, इसलिए मैं नहीं बता र रहेंगे, मतलब कि यह तो स्वर है, तो स्वर उस वेंजन के अंदर मिल जाएंगे, और उसकी मात्रा बन जाएंगे, और यह न, यह इस ए का बन जाएगा, ऐसा आउग रहाएगा, अब देखिए कैसे, आप समझते हैं, आपको मैं एक डम अच्छे त्रेक से समझाता हूँ यह देखिए, तो यह क्या है, हरे हूँ, तो यहां इसकी संदी क्या होगा, देखिए हरे फ्लस आउ, अउばन गया, मैंने क्या बताया था, यह धीज तो आप समझ गए और इधर मैंने कहा था, एय आना चाहिए, आ गया, चलिए यह संदी तो पूर रूब का रूल पूरा कर कर दिए किसे कि यहाँ पे है और यहाँ पे यहाँ पे होटीट होना जाइए तो इसका बनता है पता है अब यह नष्ग के यह हमने अउग्रेट चिन लगा दिया और यह बन गया हरे ओ यह संदी बन गई देखें बहुत अच्छी त्रिक से बहुत सरव संदी है इसका उदरन मैंने आपको जब इसका पहला पार्ट अपलोड गिया ना उसके अंदर मैंने क्यूशन बताये थे पिसले साल आये हुए त मैंने क्या बताया था यहां पे होना चाहिए ओ और हो और इदर आना चाहिए तो बस यह ओ तो इसके अंदर ही ऑटोमेटिक ढहाँ हिसको तो अपनी एंदान ऑब यहantedो यह तो यह संदी यह одним और धड़ण और धन्यो असी यह यह दोनो उदार्ण और कि दोगा कि दोगी ऑगर आपको कुछा नहीं देखना है यह आगे कोई नहीं यह तो जो जो सोचना मत सियम की लिख देना और इसकी जगे अम आप कर देना वह सूम रही है यह देखिए यहाँ पर भी यह साई इस किरना आपको एगर इसकी संदी विचेत बूद लेना तो यह धन्यों तो सेम ही लिख देना और यहाँ पर यह आउगर है ना इसकी जगे ए कर देना और यह संदी विचेत दे दे और संदी करने का कह दे तो इसकी जगे ए कर देना बाकि सभी सेम रखना है यह होती है पूर रूप संदी अब हम पढ़ेंगे लेकिन रुकिए आगे बढ़ने से पहले हमें आपने मुझे एक सवाल नहीं पुछा साइध पुछा होगा किसी की दिमाग में तो आया होगा कि सर अभी तो हमने आयादी संदी पढ़ी है उसके अंदर यही तो बात थी यही तो बात थी सेम ही तो बात थी उसके अंदर उसके अंदर भी ऐसा ही था कि यह और यह मिलके बनते हैं तो यहां पे आता है आता है अगने लेकिन यहां क्यों नहीं हुआ तो एक बात बता दूँ आप ध्यान रखना ये जो अपन ये संदी पूरो रूप संदी पढ़ रहे हैं ये अयादी संदी का अपवाद है ये आपको वहाँ पे option के अधार पर दिया जाएगा option में अयादी संदी का अगर आप पूरो रूप का पुछेगा तो अयादी संदी का वहाँ पे कुछ भी नहीं दिया जाएगा कैसे कि मान लिजिए आपको ये चीज दे दी तो आप उट्टोमेंटिकी इस चीज से समझ जाओगे कि हाँ ये पूरूरूरूप संदी है ठीक है चलिए ये तो बात होगी नोर्मन मान लिए आपको ये दे दिया तो फिर आप कैसे समझोगे फिर आपको ये चीज दी जाएगी उप्सन में वो अयादी का उप्सन नहीं दिया जाएगा ये ध्यान रखना ना और एक चीज बता देता हूँ कि ये जो मैंने ये जो लिखा है ना ये जो एक्जम्पल लिखा रहा हूँ ना ये आपको बता है मकान को जब मकान बनाते तो उसके आगे क्या हिस्सा जो एक पत्थर रखते ना अलग ही तरह का एक पत्तर होता है उसको कैसे काट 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 के अलग एक अच्छा पत्तर बनाया जाता है वैसे ही इन उदार्णों को चुन चुन के लिखा गया है जैसे कि यहां पर यह चाइना में तो यह टेट आर टेट हुआ था जब 2012 के अंदर उसके अंदर यह क्यूसन आया था इसे ही आपके भी एक्जामे इन उदार्णों में से क्यूसन आयेंगे देखना अगर आप इन चारों को भी ध्यान से देखना इन चारों में से भी आ सकता है पूर रूप का पूछे तो आना इसलिए बोला इन उदार्णों को आप लिखिए अराम से लिखिए दीरे-दीरे लिखे, यादगर के लिखे अब है पररूप संदी जिसके अंदर हम पढ़ेंगे क्या कि बाई पररूप संदी क्या है? पररूप संदी को पढ़ने से पहले मैंने आपको जो उदान है वो तुम मैंने बता दिया और पररूप संदी देखिए के देखे अकरणठ अपसर्ग मतलब कि प्रे अप आू सुन जखेऊ आप परे अप आू उप पर्ड और यह अगर यह अगर यह प्लस का सीन है प्लस का सीन, इधर है न, अभी मैंने जो बताए न, प्रे, आप, आउ, उप, परा और आ, इन में से कोई इधर आ जाए, समझ गए आप, क्या, इन में से कोई इधर आ जाए, और इनके आगे, इस साइड में, यहाँ पर ए और आउ, क्या, ए और आउ, यह आजाए, तो अब इ उनका ये बन जाएगा ये खुद या जाएगे इसके अंदर देखना कैसे आप में बताता हूं आपको ये है प्रेज़िते तो देखिये प्रेज़िते में मैंने अभी आपको बताएथा प्रे उपसर गए इसकी संदी विच्छेत करते तो ऐसा बनेगा प्रे प्लस ए जिते, यहां उपर लिखा भी आप देख सकते हैं, यह बन गया प्रे जिते, तो यह उपसर गया, मैंने बताए था, अकरांत उपसर गयी नहीं केता है, यह उपसर गया, प्रे, और इसके बाद में मैंने कहा था, कि ए या हुआ जाए, तो यह आ गया, यह, तो अकरांत उपसर गयी, यहां पर प्लस है, और इधर ओ आया, तो अब इसका क्या हुआ बताए यह, इसके उपर चड़ा के नहीं चड़ा, यह उप है, यह उप है, तो यह उपसर बन गया है, यह नहीं बन गया है, यह देखिए जबस और इसमें कुछ नहीं है, मतलब कि इसम और ओ आजाए, ठीक है, यह आगे, तो होगा गया, बस यह ना, इसमें जुड़ जाएगी, और कुछ भी नहीं हो ना, इसके इंदर आप इतना ही ध्यान रखना, और यह बता दूँ कि यह उदारण एक्जाम में आया हुआ है, और यह आपके एक्जाम में आएगा, यह ध् सवार संदी का लाश्ट भेद है, जो आट वा माना जाता है, जिसको परकती भाव केते हैं, तो परकती का मतलब आप सधानते है, कि परकती का क्या मतलब होता है, कि परकती है, तो परकती की साफसे जो चीज़े बनी वह तो उसी साफसे रहनी चाहिए, रहनी चाहिए, तो च अगर जंप लाएगा तो आप राम से कर दोगे यह तीन ही उदारन है इनको आप राम से दिमाग में रखना था कि आप हर समय कर सको तो देखिए हरी एतु तो यह यहां पर हरी प्लस है तो इसका क्या हुआ इसका संधी विचेद किया तो यह सेम यह बन गया विश्णु इमो तो विश्णु पलस इमो यह बन गया बस गंगा अमू तो यह बन गया गंगे पलस अमू बस और इसमें कुछ भी नहीं है परकति वाव इतनी ही थी देखिए मैं ना कोशिश करता हूं कि वीडियो एक वीडियो के अंदर ही मैं सारी संधी ले ले लेकिन देखिए आज मैं इसको मैंने कम से कम तीन गंटे देती है अब तीन गंटे में मैं खाली इतना सा कर पाया हूं इसलिए क्या हो तो कभी कभी किसी का फोन आ जाता कभी कोई डिश्टब कर देता ऐसे चलता रहता इसी कारण थोड़ा वीडियो मैं पार्टों में अपलोड कर रहा हूं लेकिन अगर कौसिश करूंगा मैं वियंजन संदी एक ही पार्ट में अफलोड करूंगा और सवरी विसरग संदी अलग एक पार्ट में अफलोड कर दूंगा तो थेंक्यू दोस्तों अगर आपको अच्छा लगेना है तो इसे सेर करना ना बूलें और मैं कभी किसी को कुछ भी न आइकन यह सब आपके दिमाग की बातें आप करना चाहें तो जरूर करें लेकिन आप इसे सेर करना ना बूलें थेंक्यू